So hi everyone, welcome to IFAS। कैसे हैं आप सब लोग? सो I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, शानदार होंगे, मज़े से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो एक छोटी सी वीडियो है about eligibility criteria of CSIR NET chemical science exam के लिए। जो लोग पहली पहली बार इस एग्जाम को सुन रहे हैं, फर्स्ट टाइम इस एग्जाम को देखने जाएंगे, उनके लिए ये वीडियो है कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिनिमम उनके पास होना चाहिए इस एग्जाम को देने से पहले। ठीक है, तो सबसे पहले ये बात तो मेन एजुकेशनल क्राइटेरिया ही है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर सीधी सीधी ये स्टेटमेंट आपकी आपको मिलेगी, है ना, यहाँ पर ये आपको साइट पर मिलेगा। That is MSc होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट डिग्री होनी चाहिए। ठीक है, इंटीग्रेटेड बीएस एमएस प्रोग्राम होना चाहिए, बीई बीटी बीटेक या फिर बी फार्मा या फिर एमबीबीएस। अगर हम हमारे केमिकल साइंस की बात करें तो हमें बेसिक सिंपल ये ध्यान रखना है, एमएससी chemistry, एमएससी chemistry क्या होनी चाहिए, एमएससी chemistry आपका होना चाहिए विद 55%, एटलीस्ट 55% होना चाहिए। For what? For general, for general EWS and OBC. And if there is SC, ST and other person and PWD, इनके लिए 55, uh, 55 से 50% परसेंटेज हो जाती है, 5% का इन्हें रिलैक्सेशन होता है। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। Then इसके बाद एक और छोटी सी चीज है जो आपको ध्यान रखनी है मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, वो क्या है, age limit. ठीक है, age limit की अगर हम बात करें तो जेआरएफ के लिए, है ना, देखो अगर आप नेट भरने जाते हो, नेट का एग्जाम, CSIR NET का एग्जाम भरने जाते हो, तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। ठीक है, दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है जेआरएफ जूनियर रिसर्च फेलो और एक होता है LS lectureship. Junior research fellow basically PhD के लिए, अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई करोगे तो ये आपको स्टाइपन दिलाता है, है ना, स्टाइपन दिलाता है पीएचडी के लिए। इसके लिए कुछ एज लिमिट होती है, वो हमें देखना है। मैक्सिमम 28 इयर्स के होने चाहिए। अगर कोई जेआरएफ के लिए अप्लाई कर रहा है 28 से ज़्यादा वो होंगे, 29 के होंगे तो वो एलिजिबल नहीं है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। एंड यहाँ पर 5 इयर्स का रिलैक्सेशन होता है एससी एसटी को एंड ओबीसी कैटेगरी को 3 इयर्स का रिलैक्सेशन होता है, मतलब इनके लिए ये 28 31 चला जाता है। ये है जेआरएफ के लिए। जेआरएफ के लिए एज लिमिट होती है, आप जेआरएफ 28 के बाद जनरल कैटेगरी के हो तो आप 28 के बाद जेआरएफ नहीं दे सकते, आप जेआरएफ अप्लाई नहीं कर सकते। एक बात और ध्यान से सुनिए, अगर कोई इंसान जेआरएफ क्वालिफाई करता है तो वो लेक्चरशिप और जेआरएफ बोथ क्वालिफाइड माना जाता है। ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना। एंड अगर हम बात करें लेक्चरशिप के लिए, that is assistant professorship के लिए अगर कोई बात करे तो उसके लिए कोई एज लिमिट नहीं है, आप किसी भी एज के ऊपर इस एग्जाम को दे सकते हो, कोई एज लिमिट नहीं है। मगर अगर आप जेआरएफ के बारे में सोच रहे हो तो 28 मिनिमम आपकी आ, मतलब मैक्सिमम 28 तक एज होनी चाहिए, उससे ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए। ठीक है, I hope ये चीज़ें थोड़ा सा आप कि वो हेल्प करेगी एग्ज़ाम से आगे जुड़ने में, ठीक है। तो अच्छे से एग्ज़ाम को शुरू कर रहे हो आप, पहली बार शुरू कर रहे हो एग्ज़ाम को, तो अच्छे से इसके बेसिक, इसके सारी चीज़ों के बारे में जान लें कि इस एग्ज़ाम के कितने क्वेश्चन हैं, क्या पैटर्न है, उन सारी चीज़ों के लिए हम वीडियो आपके पास लेकर आ रहे हैं। जो लोग शुरू शुरू में इसकी तैयारी करते हैं उनको पूरा पैटर्न समझ नहीं आता, आ, कैसे कैसे ऑप्शंस आते हैं, क्योंकि एक डिफरेंट एग्ज़ाम है, तो इसको अच्छे से समझिए। वो सारी वीडियोज़ हम लेकर आते रहेंगे, आप लोग बस जुड़े रहिए। Thank you so much and अपना ध्यान रखिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। Take care.